एक गाइस गुड़ मॉर्निंग वेरी संडे गुड़ मॉर्निंग तो मैं सोच रहा था कि कुछ टॉपिक्स है जो सभी को जानने चाहिए सभी को उसके बारे में इंफर्मेशन होने चाहिए एंड बहुत इंपॉर्टन टॉपिक्स है तो उनके बारे में बात करने माला हूँ तीन टॉपिक्स है फॉर्स है सोचल मीडिया एंड लाइक इसका इंपैक्ट मैंने प्रीविस वीडियो बनाया है लेकिन मुझे और डीटेल में अच्छे से इसके उपर वीडियो बनाना था ताकि आप सब को समझ में आ जाए है नेक्स्ट है अबाउट गिल्ट, फिएर अंड रिग्रेट इन तीन चीजों के बारे में क्या है ये तीन चीज़े गिल्ट, फिर अंड रिग्रेट और किस तरह सा हमें इंपैक्ट करती है and नेक्स कम्स श्किल्स, वाट इस इस skills का importance क्या है आज की real real life में उसका क्या application है उसके बारे में बात करने बाना So let's start first with social media यहां पे आप देख सकते हो एक poster है social media यह है क्या चक्कर Facebook, Twitter, Instagram, Google Circle पहले Orkut था फिर उसके बाद में तंबलर है फिर उसके बाद में Snapchat है मतलब unlimited apps है unlimited अभी वो TikTok भी आ गया है उसके उपर भी लोग कुछ-कुछ कर रहे है फिर उसके बाद में मतलब limited नहीं इसका ऐसे बहुत सरे social media platforms अब भी available है तो उसके बारे में बात करना चाहता हूँ मेरा एक view है मैं उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ आपको लगा समझ में आया तो आपके लिए बहुत अच्छी बाते आपको help करेगा so watch till the end अगर नहीं समझ में तो comment box में बताओ आपको क्या अच्छा नहीं लगा क्या अच्छा लगा इस बारे में so let's talk about social media just hold on मैं यह headphones plug-in कर लेता हूँ बात करते हैं okay so let's talk about social media first thing first आज कल की लाइफ अधर impact है social media का हम सभी देखते हैं सभी use करते हैं सभी social life लेकिन हम news में देखते हैं हम media में देखते हैं हर कोई बोलता है कि social media के वजा से depression आगया social media के वजा से anxiety बढ़ रही है social media के वजा से mental issues बढ़ रही है social media के वजा से crime बढ़ रहे social media के वजा से obsession बढ़ रहा यह सभी चीज़े आज कल हम देखते हैं first thing first मैं इन किसी भी चीज़ों से agree नहीं करता हूं उसका reason यह है कि social media का जो meaning है वो most of the time wrongly लिया जाता है wrongly interpret होता है social media मतलब क्या है social means जो सभी लोग रहते हैं society में social media means interaction interaction करना कुछ बात करना that's as simple as that so हम social media का इस्तेमाल इसलिए करते हैं कि हमारी जो कुछ thoughts है हमारी जो कुछ beliefs है हमारी जो कुछ क्या बोलेंगे हम जो हम daily life में करते रहते हैं कुछ activity करते हैं फिर कुछ positive किया मतलब जो कुछ अपने life से related है हम social media के उपर post के through photos या फिर videos या फिर write करके link के कुछ हम डाल देते simple as that अभी यहां तक तो ठीक है यहां से आगे चाके problem तब start होती है जब हम social media का इस्तेमाल एक दूसरी की life देखने क्लिक करते हैं वो heroine ने क्या क्या है वो heroine ने क्या है वो क्या actor कर रहा है वो मेरे ऐसा क्या है मेरे फ्रेंड ने वैसा क्या है is the main problem हमें यह समझ में ही आता है हम हम है हमारी खुद की life हमारी खुद की life है और जो कुछ हमें लाइफ में करने वाले हैं, करने चाहते हैं, वो हमारा खुद का decision है, किसी के लाइफ देखके, किसी का कुछ भी देखके, हम copy नहीं कर सकते, यह first thing first हमें समझ में नहीं आती, जैसे हम बने हैं, हमें कुछ अच्छा लगता है, जैसे कि मुझे कुछ rappers, singing से related क चीज़े अच्छे लगती, तो मैं सुनता हूँ, और मैं उसको बोलने का try करता हूँ, उसको copy करने का try करता हूँ, तो वो इसलिए copy करता हूँ, क्योंकि मुझे दिल से पसंद आई, किसी के जूते, किसी के cosmetics, किसी के costly cars, किसी के costly bike, यह कोई चीज़े पसंद करने वाली नही और life में कुछ बनना पड़ेगा, तब आपको financial maturity आएगे, और तब उस पैसे से आप अपनी life किस तरह से जीते हो, वो आपका decision है, process है ना, वहीं पर पूरा mistake हो रहा है, हम देखते हैं और हम, हाँ, मुझको बजी, हाँ, मुझको बेसे, ऐसा नहीं होता है, भाई, ऐसा नही होता है, हमें, हम reality भूल जाते है, social media ने आपको यह नहीं भूला है, कहीं पे भी Twitter, Facebook, Instagram के terms and condition में यह कहीं भी नहीं लिखाए, कि आपको सब कुछ भूल जाना है, और ऐसे real में ऐसे ही बनना है, ने, ने, प्रॉब्लम हमारे अंदर है, प्रॉब्लम हम लोग, कि हम लोग आज नहीं पाते है उस चीज़ को, सद्गुरु जी का एक कहना है न, हमेशा हो कहते है सद्गुरु जी कि यह जो body है, यह human life है, यह world का सबसे best gadget है, गैजट मतलब जिसमें, गैजट का मतलब पता है न, नहीं पता है तो Google कर लो, world का सबसे best gadget है हमारी body, और अगर हमें इस gadget क चलाने के लिए manually ही नहीं पता है, किस तरह से इसको चलाना है, तो mistakes definitely करने वाल है, simple as that, तो यह चीज़े हमें समझ मिन लिया थी, वो वो person ने, सद्गुरु जी ने life के 25 to 27 years, hardware किया, उसके ओपर study किया, तब जाकि उनोंने अभी social engineering का program बनाया है, जो पूरे इंडिया में, अ problem solve करने का try कर रहे है, so, ऐसी चीज़े इसमें आती है, first thing first, लोगों को समझ महीं नहीं आता, social media क्या है, दूसरे के profile देखना, दूसरों के stalking बोलते हैं, word, उसको English में word है, stalking, दूसरी के, दूसरों की चीज़े देखना, और उसके ओपर जलना, उसके ओपर, तो हम वहीं प कुछ करते हो, कुछ भी करते हो, वो बिंदास्त, क्या बलेंगे उसको, एंडेली, express हम करते है, उस चीज़े, social media बोला जाता है, ना कि किसी का देखे, उसने किया, तो मैं करूँगा, वो वहाँ पे गया, तो मैं वहाँ पे जाओंगा, वो वहीं पे गयी, तो, ये idiot, तो आ आप जो उस बारे में express करना मतलब social media है, आज platform में Instagram है, आज Twitter है, आज Facebook है, आज Tumblr है, Snapchat है, कोई भी platform में, कल और कोई रहेगा, कल और कुछ आ सकता है, previously और क्यूट था, अभी ओडेड हो गया, अभी Facebook, Instagram है, आज ही ये है, तो कल दूसरा कुछ आने वाला है, so it's not a big deal, social media एक emotion के जैसे है, okay, हम इसको control नहीं कर सकते हैं, अगर हम इसको control करने जाएंगे, इसको दबाने के लिए जाएंगे, तो और फट के हो बाहर आएगा, so don't do that, just go with flow, okay, चल रहा है social media पर ऐसे ऐसे, okay, fine, एक limit तक casually देखो, चीज़े upload करो, और अगर अगर obsessed भी आप हो जाते हो, तो खुद से अपसे सोचाओ, कि मुझे मेरे अंदर ये development करनी है, मुझे मेरे अंदर ये चीज़े सिखनी है, मुझे मेरे अंदर ये changes लाने है, और ये changes लाके है, मुझे अपने life में ऐसा-ऐसा कुछ बनना है, और उसके related, मैं post social media पर डालूंगा, ये mindset रखो, अगर जहाँ प in your mind very clearly, तो ये मेरा है social media के बारे में, और एक bird box करके movie आई थी, recently, सबने हो movie देखिये, उसमें जो दिखाई गई न, वो मेरी थे रही है, उन्होंने वो जो evil बगेर है, सभी चीज़े दिखाई है, उसमें ये एक point था, bird box में, कि जितना ज्यादा trust वो mother अपने बच्चों के उपर रखती है, और उनके eyes पे जो पट्टी बानने को बोलती है, उसकी वज़ा से वो लड़किया, लड़का लड़किया, और उसकी mother safe हो जाती है, तो bird box का जो message है, उसमें कहीं पे भी उन्होंने ये नहीं दिखाए, social media की वज़ा से सभी मर रहे, social media की वज़ा सभी suicide कर र का है, social media का जादा यूज़ करने लगा, तो suicide कर लिया, ऐसा नहीं है भाई, उसके पीछे अलग reason है, उसके बारे में मैं डीटेल में बात करूँगा, just hold on, अभी यहां पी मेरे recording में वीडियो भी stop हो जाएगा, तो मैं just continue करता हूँ, next video में, just hold on कीजे, next इसमें बात क्या है, actually evil, कौन है, actually में इन सभी के पीछे का main villain और evil क्या है, जो depression, anxiety, society में जो mental problems चल रहे, सभी चीज़े चल रहे, उनके बारे में बात करूँगा, और bird box के बारे में थोड़ा सा, आगे की वीडियो में बात करूँ, still, till then, hold on कीजिए, मिलते अगली वीडियो में, social media part 2 मे hold on